नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि का दिसंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से असर करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको डालने हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर मीन राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का दिसंबर 2022 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मिथुन राशि का दिसंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे ग्रहों के जो राशांतर है और उसके जो मिलने वाले परिणाम है उसके बारे में। तो सबसे पहले जो ग्रह हम लेंगे वो है सूर्य। तो सूर्य जो ग्रह है, यह सूर्य ग्रह आपके राशि का तृतीयेश है जो कि आपके षष्ठ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक सत्रह तारीख के बाद यह जो रवि है यह आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर दो तीन बातें हैं उसके संदर्भ में थोड़ा जान लेना आवश्यक है। इन मतलब, अ, करीबन सत्रह अठारह तारीख तक का जो समय है उसमें आपका जो भी कार्य क्षेत्र है, है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन की बातें कुछ हो सकती है, आपको उसके बारे में थोड़ा सा सजग रहना होगा, यह बात जान लीजिए। उसी प्रकार आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आपके जो भाई बहन हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। और क-, जैसे ही अठारह उन्नीस तारीख के बाद का जो समय है उसमें आपको दो तीन बातें हैं उसके बारे में थोड़ा सा ध्यान देना होगा। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो आपके ऊपर थोड़ा हावी हो सकते हैं, मतलब आपको लग सकता है उनके जो भी विचार है वो आपके ऊपर हावी हो रहे हैं। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो रवि का भ्रमण है आपके सप्तम भाव में वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, आपका जो समय है वो काफी अच्छे तरीके से कट सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो जो रवि का भ्रमण है सत्रह अठारह तारीख के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। अब ये जो मंगल ग्रह है, यह मंगल ग्रह आपके राशि के लिए नंबर एक का अशुभ ग्रह है, क्योंकि आपके राशि का स्वामी जो बुध है और ये जो मंगल ग्रह है वह नैसर्गिक शत्रु ग्रह है। यह मंगल जो ग्रह है यह आपके राशि का लाभेश भी है और आपका षष्ठेश भी है, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है और वो वक्री अवस्था में है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होगा। स्वास्थ्य के बारे में अगर किसी व्याधि से आप परेशान, परेशान हो तो उसके कुछ लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं। अब इन दिनों में किसी भी प्रकार के जो ब-, महत्वपूर्ण बात है जो कि डॉक्यूमेंटेशन से रिलेट करने वाले हैं, खास करके कहीं कर्जा लेना है, कर्जा चुकाना है, अगर आपने कोई डिफॉल्ट किया है कर्जे के मामले में, इंस्टॉलमेंट के मामले में, तो उसके बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आपको फेस करने पड़ सकते हैं। स्ट्रेस लेवल आपको काफ़ी देखा जा सकता है। हालांकि ये जो बात है वो पिछले महीने भी आपने अनुभव की होगी, मतलब नवंबर में, तो थोड़ा सा आप स्ट्रेस में, थोड़ा सा प्रेशर में रह सकते हो। तो इन चीज़ों पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने का और उसका जो परिणाम है वो आपके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान आ सकता है। उसी प्रकार आपने जो भी काम किया है उसके जो पैसे मिलने चाहिए, लाभ मिलने चाहिए, इसके बारे में भी आज ज़्यादा आप ज़्यादा खुश नहीं रहोगे। तो ये जो मंगल वक्री आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है वो चिंता आपको बहुत ज़्यादा देगा, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन स्ट्रेस आएगा। देखिए आपकी जो राशि है वो स्ट्रेस ज़्यादा लेने वाली है, तो इस वजह से आपको लग सकता है। हालांकि जो असल परिस्थिति होगी वो इतनी भयानक नहीं होगी जितना आप सोच रहे हो, लेकिन स्ट्रेस आप पर बना रहेगा। ये जो मंगल वक्री है आपके व्यय भाव में वो इस प्रकार की जो बातें हैं, इस प्रकार की जो स्ट्रेस है वो आप पर आपको दे सकते हैं। तो थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। अब ये जो बुध ग्रह है, ये बुध ग्रह आपके राशि का स्वामी भी है, जो कि आपके षष्ठ भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक 4 तारीख के बाद ये आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और 28 तारीख के बाद यह जो बुध है वो आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो 4 तारीख से लेकर करीबन 27-28 तारीख तक का जो समय है, इसमें ये जो बुध है वो आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपके जो ताल्लुकात रहेंगे वो काफ़ी अच्छे देखे जाएंगे। आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। हालांकि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है, जैसे कि रवि आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा 17 तारीख के बाद, वो आपके ऊपर हावी रहेंगे, लेकिन फिर भी आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सिर्फ आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान देना होगा, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आपका जो वैवाहिक जीवन होगा वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा, इसमें कोई बड़ी प्रॉब्लम या कॉम्प्लिकेशन देखी नहीं जाएगी। उसी प्रकार यह जो बुध है वो आपका चतुर्थेश भी है, तो घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी जो इंटरेक्शन रहेगी वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अब हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। अब ये जो गुरु ग्रह है, ये गुरु ग्रह आपके दशम भाव में भ्रमण कर रहा है और सबसे महत्वपूर्ण बात, पिछले महीने में मतलब करीबन नवंबर के 23-24 तारीख से ये जो गुरु करीबन साढ़े तीन चार महीने से साढ़े तीन महीने से ये जो गुरु वक्री था वो मार्गस्थ हो चुका है, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, जिसकी वजह से कई जो ऐसी बातें हैं वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी। खास करके आप में और आपके वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनमें जो खिंचा हुआ था या फिर आपके दोनों में जो रिलेशनशिप के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हुए थे वो काफ़ी मायनों में पूरी तरह से नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन रहेगी वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप नए जॉब के बारे में सोच रहे हो तो आपको जॉब वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आपका जो भी कार्य क्षेत्र है, आपका जो भी करियर है, उसमें कुछ नया अगर आप करना चाहते हो तो ये जो गुरु जो मार्गस्थ हो चुका है वो आपको नई नई अपॉर्चुनिटी देगा, जो कि आपके फ्यूचर के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी। उसी प्रकार आपका जो भी का, काम है उसके संदर्भ में आपको अच्छे एप्रिसिएशन भी मिल सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो गुरु का मार्गस्थ होना दशम भाव में स्वयं के राशि में आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार ये जो गुरु है वो पंचम दृष्टि से आपके द्वितीय भाव को देख रहा है, धन भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से आपके चतुर्थ भाव को देख रहा है, नवम दृष्टि से ये आपके षष्ठ भाव को देख रहा है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो कई जो ऐसे मतलब आपको अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। तो ये जो गुरु है वो आपके लिए काफी ज्यादा, ये जो गुरु का जो मार्गस्थ होना है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। अब ये जो शुक्र ग्रह है ये आपके षष्ठ भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 6 तारीख के बाद ये आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और 30 तारीख के बाद ये आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा। अब यहाँ पर आपने देखा होगा कि पिछले करीबन 15-20 दिनों से आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनमें और आप में छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो रही थी और प्रॉब्लम में थोड़ी बढ़ भी रही थी। उसी प्रकार इस वजह से आपकी जो रिलेशनशिप है जिसमें थोड़ी सी खटास आई थी, लेकिन इस यह जो महीना इसके फर्स्ट वीक के बाद का जो समय है उसमें आप दोनों फिर से अच्छी हारमोनी देखी जाएगी, आप दोनों अच्छा समय भी बिता सकते हो। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो करीबन दिसंबर के फर्स्ट वीक के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आपकी जो संतान है उसके बारे में भी मैं कहना चाहूँगा, उनके साथ अगर किसी कारण कारणवश आप में कोई खिंचाव आया है तो वो फिर से नॉर्मल हो जाएगा। जो गर्भवती महिला है उनके लिए भी यह करीबन फर्स्ट वीक के बाद का जो समय है वो अच्छा होगा। इसके पहले आपने देखा होगा कि स्वास्थ्य के बारे में छोटी मोटी समस्याओं का आपको सामना करना पड़ रहा था, थोड़ा सा स्ट्रेस भी आया था, लेकिन इस महीने में ये जो बातें हैं वो का, काफी नॉर्मल होती हुई नजर आएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शुक्र का भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपको बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है, हालांकि बात रहेगी वो अच्छे कारणवश ही रहेगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शुक्र का भ्रमण आपके षष्ठ भाव से सप्तम भाव में होने वाला है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे शनि ग्रह के बारे में। अब ये जो शनि ग्रह है ये आपके राशि के अष्टम भाव में भ्रमण कर रहा है और पिछले दो ढाई साल से वो आपके अष्टम भाव से ही भ्रमण कर रहा है। उसके जो परिणाम है वो भी आपने देखे होंगे। अष्टम भाव का जो शनि का जो भ्रमण होता है वो नॉर्मली शुभ नहीं माना जाता, अशुभ माना जाता है। उसके जो परिणाम है वो भी आपने देखे होंगे। लेकिन अब ये जो शनि है जो कि वक्री था पिछले करीबन तीन चार महीने से, वो अभी मार्गस्थ हो चुका है आपके अष्टम भाव में, जिस वजह से स्वास्थ्य के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन काफी मायनों में कम होते हुए नजर आएंगे। अब ये जो शनि है ये आपका भाग्येश भी है, तो भाग्य के बारे में भी कुछ अच्छी बातें या फिर भाग्य का साथ मिलना, साथ मिलना, इस प्रकार की जो बातें हैं वो आप अनुभव कर सकते हो। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये शनि का भ्रमण आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अब थोड़ी ही महीने के बाद ये जो शनि है वो आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा। इस वजह से होगा क्या, कि जो भी स्ट्रेस या फिर टेंशन आपने पिछले दो ढाई सालों से देखे रहेंगे, आप जैसा चाहते उस प्रकार से काम नहीं हो रहे थे, तो अब धीरे धीरे इसमें काफ़ी अच्छी जो बातें हैं प्रोग्रेस देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शनि का भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो करीबन ये थे मूल रूप से जो ग्रह जो ग्रह है उसके जो राशांतर और उसके मिलने वाले परिणाम। अब हम थोड़ा सा सूक्ष्म रूप से या फिर सटीक रूप से देखेंगे कि डे टू डे लाइफ में जो ग्रहों के जो ग्रह योग है उसके जो परिणाम है वो आपको किस प्रकार से मिल सकते हैं। तो सबसे पहले दिनांक एक तारीख को बुध और नेपच्यून की केंद्र योग होने जा रहा है और शुक्र और मंगल का प्रतियोग भी होने जा रहा है। बुध जो कि आपके षष्ठ भाव में है उसके साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो लोग होंगे, डॉक्यूमेंटेशन की बात रहेगी, आपका आपका जो भी काम है उसके संदर्भ में डॉक्यूमेंटेशन के बारे में जो भी काम है उसके बारे में थोड़ा सा आपको सजग रहना होगा। तो उसके बारे में ऐसी कोई बात हो सकती है जिसकी वजह से थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग होना या फिर फंसना फंसाया जाना, इस प्रकार की जो बातें वो हो सकता है। आपको थोड़ा सा स्ट्रांगली जो बातें उसके ऊपर ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा स्ट्रेस आ सकता है। अब एक तारीख को ही आपके अष्टम भाव में, आपके षष्ठ भाव में से शुक्र के साथ आपके व्यय भाव को जो मंगल है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर के जो महिला कर्मचारी होंगे उनसे आपको थोड़ा सा उनके बारे में सजग रहना होगा, ध्यान देना होगा, आपने को स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना होगा। उसी प्रकार आप अगर किसी के रिलेशनशिप में होते है, होते है तो उनके साथ ऐसी कोई बात हो सकती है जिसकी वजह से मनमुटाव काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकता है, जो बातें हैं वो एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच सकती है। उसी प्रकार इन दिनों में मतलब दिनांक एक तारीख के आसपास या फिर एक एक तारीख को आप शेयर मार्केट से रिलेटेड कोई भी बात नहीं करना, ये बात बहुत महत्वपूर्ण है। और खास करके जो गर्भवती महिला है उन्होंने स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे दिनांक दो तारीख को शुक्र और शनि का लाभ योग भी होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके षष्ठ भाव में है उसके साथ आपके अष्टम भाव का जो शनि है वह लाभ योग करने जा रहा है। तो जो भी छोटी मोटी बातों के लेकर आपका जो भी कार्य क्षेत्र वहां पर थोड़ी खींचातानी हुई थी वो काफी मायनों में नॉर्मल होती हुई नजर आएगा। आपके स्वास्थ्य के बारे में अगर कोई प्रॉब्लम आए थे वो भी धीरे धीरे नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार दिनांक चार तारीख को शुक्र और नेपच्यून का केंद्र योग होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके षष्ठ भाव में है उसके साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वह केंद्र योग होने करने जा रहा है। यहाँ पर आपको आपके रिलेशनशिप के मामले में थोड़ा ध्यान देना होगा। ऐसी कोई बात हो सकती है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है जिसके जो प्रॉब्लम है आप दोनों में थोड़े से बढ़ सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि एक तारीख को भी शुक्र और मंगल का प्रतियोग होने जा हो चुका है, तो इसकी वजह से ये जो स्ट्रेस है वो थोड़ा आगे बढ़ते हुए नजर आएगा। हालांकि मिसअंडरस्टैंडिंग के बारे में थोड़ा सा आपको चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक आठ तारीख को रवि और मंगल का प्रतियोग भी होने जा रहा है। मंगल जो कि आपके व्यय भाव में जो कि वक्री है, उसके साथ आपके षष्ठ भाव का जो रवि है वह प्रतियोग करने जा रहा है। यहाँ पर सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड कोई भी बात नहीं करना। और उसी प्रकार आपके जो भाई बहन होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये जो तकरार है वो काफी ज्यादा बढ़ सकती है। जो स्ट्रेस है वो आपके ऊपर बहुत ज्यादा आ सकता है। आपके जो इर्द गिर्द लोग होंगे या फिर आपके जो नेबर्स रहेंगे उनके साथ भी किसी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है और प्रॉब्लम थोड़ी बढ़ सकती है। आपको थोड़ा सा खुद पर संयम रखना ज्यादा आवश्यक होगा। जैसे मैंने कहा कि जो मंगल आपके व्यय भाव में वक्री अवस्था में भ्रमण कर रहा है वह करीबन हर फील्ड से रिलेटेड आपको स्ट्रेस दे सकता है। तो मौनम सर्वार्थ साधनम जिसे हम कहते हैं कि थोड़ा सा मौन से काम दीजिए, ज्यादा रिएक्ट नहीं करना, क्योंकि आपकी जो राशि है वो रिएक्ट जल्दी से कर देती है। बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बाद दिनांक 12 तारीख को रवि और शनि का लाभ योग भी होने जा रहा है। रवि जो कि आपके षष्ठ भाव में है, उसके साथ जो शनि आपका अष्टम भाव का है वह लाभ योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर आपके काम की वाहवाह हो सकती है और वहां पर के जो लोग होंगे उनसे आपको काम के बारे में कुछ अच्छी मदद वगैरह भी मिल सकते हैं, हेल्पिंग हैंड भी हो सकता है। उसी प्रकार दिनांक 14 तारीख को रवि और नेपच्यून का केंद्रीय योग होने जा रहा है। तो जहां पर आप काम करते हैं वहां पर के जो लोग होंगे या फिर ऐसी कोई बात हो सकती है, आपके काम से कोई चूक भी हो सकती है। आपको अपने स्वास्थ्य के बारे में भी इन दिनों में ध्यान रखना आवश्यक है। अब ये जो रवि नेपच्यून का जो केंद्रीय योग है वो दिनांक 14 तारीख को हो, होने जा रहा है। तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना स्वास्थ्य के बारे में और आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके बारे में ध्यान देना आवश्यक है। उसी प्रकार आपके घर के जो महत्वपूर्ण जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार दिनांक 17 तारीख को बुध और हर्षल का त्रिकोण योग होने जा रहा है। अब यहाँ पर ये जो बात है वो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। बुध जो कि आपके सप्तम भाव में, उसके साथ जो लाभ भाव का जो हर्षल है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही शुभ फलदायी ऐसा महत्वपूर्ण योग ग्रह योग है। दिनांक 17 तारीख को होने जा रहा है। कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छे आइडियाज ऐसे आपके मन में आ सकते हैं जिसे हम इंट्यूशन भी कैसे कहते हैं, अंतःप्रेरणा भी कहते हैं, वो आपके मन में आ सकते हैं, जिसके वजह से जिसको जिसके वजह से आप अच्छी बातें आपके जीवन में ला सकते हो, कुछ अच्छी बातें आपके जीवन में, कुछ अच्छे आइडियाज आपके जीवन में ला सकते हो, जिसके वजह से जो बातें हैं वो काफ़ी नॉर्मल, क्योंकि मैं मुझे पता है कि जो वक्री मंगल है वो बहुत ज़्यादा आपको स्ट्रेस पर ला सकता है, लेकिन ये जो बुध और हर्षल का जो त्रिकोण योग है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ नई बातें, कुछ नई सोच, कुछ नए विचार रहेंगे जिसकी वजह से आप काफ़ी ज़्यादा फ्रेश फील करोगे। तो ये बुध और हर्षल का ये जो त्रिकोण योग है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपका जो रैपो रैपो है, जो इंटरेक्शन है, जो हार्मनी है, वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे दिनांक 22 तारीख को शुक्र और हर्षल का त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वह त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप जिनके भी रिलेशनशिप में होंगे उनके साथ आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। इन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार जो विद्यार्थी वर्ग रहेंगे उनके लिए भी ये जो समय है वो काफी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आपके आपके संतान के साथ जो भी बिगड़े हुए रिश्ते वो काफी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। और जो गर्भवती महिला है उनके लिए भी ये जो शुक्र और हर्षल का त्रिकोण योग सप्तम और लाभ भाव में होने जा रहा है काफी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार दिनांक 24 तारीख को बुध और नेपच्यून का लाभ योग भी होने जा रहा है। बुध जो कि आपके सप्तम भाव में है, उसके साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वह लाभ योग करने जा रहा है। तो कुछ अच्छे आइडियाज, कुछ अच्छे इंट्यूशंस, कहीं बाहर घूमना फिरना, ऐसी बातें हो सकती है, या फिर टेम्पल में जाना, या फिर देव देवताओं के जो धार्मिक स्थल है उसको विजिट कर, इस प्रकार की जो बातें हैं वो हो सकती है। तो बुध नेपच्यून का ये जो लाभ है, लाभ योग है, वो आप में आध्यात्मिक या फिर धार्मिक जो भावनाएं हैं वो जगा सकता है, जो कि काफी अच्छी बात होगी। उसी प्रकार दिनांक उन्नीस तारीख को बुध और शुक्र की युति होने जा रही है आपके सप्तम भाव में। अब ये जो ग्रह योग है सबसे ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे विचार आपके मन में आ सकते हैं। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपके जो रैपो है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छा समय आपका कट सकता है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं। ईजी मनी जिसे हम कहते हैं, उस प्रकार के जो लाभ है वो भी मिल सकते हैं। कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आपके जो मित्र परि, आपके जो घर के जो लोग हैं या फिर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो बुध शुक्र की जो जो युति आपके सप्तम भाव में होने जा रही है आपके लिए काफी ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। उसी प्रकार इस महीने की जो पूर्णिमा है वो 8 तारीख को है और जो अमावस्या है वो धनु राशि में आपके सप्तम भाव में दिनांक 23 तारीख को होने जा रही जा रही है। तो पूर्णिमा और अमावस्या के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, क्योंकि इन दिनों में रवि और चंद्र का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफी ज्यादा देखा जाता है। इस वजह से हमारी जो भावनाएं होती है वो तीव्रतम होती है। तो इन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर डिसीजन बिल्कुल भी नहीं लेना। तो कुल मिला के देखा जाए तो इस महीने में जो भी आपके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो भी तने हुए रिश्ते वो काफी नॉर्मल हो, होते हुए नजर आएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण बात, गुरु जो कि आपके दशम भाव में मार्गस्थ हो चुका है, जो कि आपके कार्य क्षेत्र के बारे में कुछ अच्छी बातें आपके लिए दे सकता है। उस प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो रिलेशनशिप है उसमें छोटी मोटी बातें हो सकती है, हालांकि वो अंत में पॉजिटिव होते हुए नजर आएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है उसमें आपका जो कार्य क्षेत्र है और उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ जो रिलेशनशिप है उसके बारे में जो महत्वपूर्ण अनुभव है वो आपको मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये था मिथुन राशि का दिसंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।